वैसे तो हम जो घर के लिए railing इस्तेमाल करते हैं वो stylish steel की बनी होती है और stylish steel दो दो क्वालिटी में बनी होती है, जो कि जो एक है 202 क्वालिटी में और दूसरी है 304 क्वालिटी में। वैसे तो और भी टाइप्स होते हैं, लेकिन हमारी यही दो क्वालिटी जो स्टील आती है 202 304 ये बस यही यूज़ करते हैं, जो कि हम देख सकते हैं ये भी railing पे अपना यूज़ कर रहे हैं। और इन दोनों क्वालिटियों में फ़र्क पाना बहुत ही मुश्किल होता है कि क्योंकि दिखने में दोनों एक ही समान होते हैं, जो कि बड़ा मुश्किल ही इन्हें पहचानने में बड़ा मुश्किल ही होता है हमें। लेकिन जब बात आती है इसकी रेट की, तो हमारा 202 क्वालिटी का जो रेट है वो मीडियम क्वालिटी का रेट होता है, जो कि वो 304 का जो होता है वो हाई क्वालिटी का रेट होता है, जो कि हमारा 202 है। अगर उसका चार्ज हमारा साढ़े पाँच सौ रुपये रनिंग फुट का है तो 304 का हमारा चार्ज सौ एक सौ बीस रुपये ज़्यादा चार्ज लगता है उसका, जो कि जैसे साढ़े पाँच सौ रुपये तो हमारा साढ़े छः सौ रुपये तीन सौ चार का रेट ऐसा होता है। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि 202 लोग लगा देते हैं और 304 का रेट ले लेते हैं। तो ऐसी धोखाधड़ी से आप बचना चाहते हो और जानना चाहते हो कि इसमें क्या फ़र्क होता है, कैसे चेक करना है हमें, तो इसमें मैं पूरी आपको दूंगा जानकारी, जो कि आप मेरी वीडियो में बने रहें। और उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक। तो हमारी railing 202 है या 304 है, जहाँ से धोखाधड़ी से बचने के लिए तो हमें दो तीन टेस्ट होते हैं कि जो कि हमें उसे टेस्ट करवाने के बाद ही हमें पता चल पाएगा ये हमारा 202 है या 304 है, जो कि हमें टेस्ट करवाते समय बहुत ही पहले तो हमारा टेस्ट करना है कि हमारे जो पाइप में मोहर लगी होती है वो 304 की लगी होती है और जो 202 होती है उसमें 202 या 304 नहीं लिखा रहता है, जो कि उसमें कुछ भी नहीं लिखा रहता। उसके बाद हमारा होता है कि हमारा एक लिक्विड आता है कि जो कि हमें उस पर लिक्विड डालने पर जो हमारा 304 होता है उस पर कुछ नहीं होता है, और जो दो दो सौ दो होता है जो कि मीडियम क्वालिटी की स्टील होती है उसमें 202 जिसे बोलते हैं, तो उसमें हमारा हमारा तो उसमें हमारा जो होता है वो लिक्विड डालने पर 202 पे पाइप पर तो हमारा वो रेड कलर में दिखने लगता है लिक्विड जो होता है रेड कलर का हो जाता है, तो उससे हमें पता चलता है कि हमारी 202 की स्टील की क्वालिटी है। जो कि अपना जो 202 ग्रेड है वो अपना जो होता है कि जो हमारा jeene mein या अंदर के लिए कोई भी स्टील यूज करने के लिए हमारी जो 202 होती है हमको वो यूज करनी है, 202 अंदर के लिए होती है। और जो हमारा 304 क्वालिटी का स्टील होता है, जो हाई क्वालिटी की स्टील होती है हमें वो हमारा बालकनी यानी छज्जे पे जो छत पे होती है हमें वहाँ पे खुले पे यूज करना है कि जो कि हमारा 304 जो होता है ये अपना धूल धूल और पानी से बच बची रहती है, तो हमें उसमें कभी दिक्कत नहीं होती 304 में। और जो 202 होती है वो उस पर धूल और धूल से और पानी से थोड़ा हमें दिक्कत होती है, इसलिए हमें वो 202 जो होती है वो अंदर के लिए यूज करनी होती है। और जो हमारा 304 है वो हमारा बाहर के लिए यूज कर सकते हैं उस पर।
तो आप देख सकते हो ये जो मैं ये railing जो लगा रहा हूँ तो ये अपना जो है ये 202 में है 202 ग्रेड की railing हुई है हमारी ये। और ये कुछ ऐसे देख सकते हैं, ये हमारी तीन पाइप और ये जो ये हमारी है डिज़ाइन भी इसमें एक लगी हुई है, बीच बीच सेंटर पे हमें डिज़ाइन भी लगानी है ऐसे ही। तो ये हमारी छोटी बालकनी है, देख सकते हैं। ये हमारा लास्ट का टाइप टॉप है, ऊपर का जो सबका छोटा सा है, जो कि हमारी बालकनी। और देख सकते हैं ऊपर से नीचे का फ्रंट दिखा रहा हूँ तुमको, आपका पूरा देख देख सकते हैं आप, कुछ ऐसे है, देख सकते हैं, ये कुछ ऐसे है, जो कि अपना काम अभी थोड़ा सा अधूरा है, तो इसे भी मैं पूरा कर रहा हूँ धीरे धीरे करके। और ये अपने जो अभी ये हमारे जो ये पाइप है, जी इनका भी मुँह खुला हुआ है जहाँ पे हमें वहाँ पे ये मुँह।